नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है Sikho Sikhao चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आज हम लोग ये जो BURGER BANNER है इसे किस तरह से बना सकते हैं, इसी के बारे में आज का वीडियो है। तो ये देख लीजिए, यहाँ पे डमी टेक्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे जो भी है ये मैंने बस ऐसे ही लिख दिया हुआ है, तो सारी चीज़ें रॉन्ग है। और यहाँ पे जो भी लिखा हुआ ये भी रॉन्ग है। तो काफ़ी लोग तो कहेंगे कि ये तो मुझे आता है, तो जो चीज़ बताऊँगा वो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। मुझे पता है कि आप लोग ये चीज़ बना सकते हैं। फिलहाल मेरे पास ये देखिए एक BURGER है और एक फायर वाला है और कुछ भी नहीं, बस ये जो चीज़ें हैं ये कलर के लिए है। मतलब यहाँ पे जितने भी कलर मैं यूज़ करूँगा ना वो यहीं से लूँगा, मैंने सर्च करके रख लिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए, जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं <laughs> कौन से साइज पे बनाने वाला हूँ, तो आप लोगों को पता ही होगा मैं बनाऊंगा ए फोर पे। तो डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक रेक्टेंगल आ जाती है। जी प्रेस करूंगा, जी यानी कि यहाँ पे ये जो टूल है इंटरैक्टिव फिल टूल, ये हमारा सेलेक्ट हो जाता है। क्लिक करने के साथ इस तरह ड्रैग करेंगे तो ये देखिए इस पे दो कलर आ रहे हैं, एक तो व्हाइट है और एक ब्लैक है। हमें यही चाहिए, लेकिन यहाँ पे इलिप्टिकल पे आपका टिक होना चाहिए, यानी कि सेंटर पे होना चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरह से, इसे मैं यहाँ पे सेंटर पे लेके जा रहा हूं, ये ठीक लग रहा है, ठीक है, ये मेरा ठीक है। तो यहाँ पे जो कलर हमें देना है, ये देखिए ये पिक कलर लेंगे हम लोग और यहाँ पे इस पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से हमें पिक करना है। तो सबसे पहले इन सारे कलर को मैं क्या करता हूँ, थोड़ी दूर जगह जहाँ से दिखे हमें वहाँ पे रखता हूँ। तो ये हमारा साइड का कलर है और ये मेरा सेंटर का कलर है। तो चलिए फिर से जी प्रेस करते हैं तो हमारा जो भी सेट हमने किया हुआ था वो बिल्कुल है ही। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस कलर पे क्लिक करेंगे और ये जो आई ड्रॉपर टूल है इसे पिक कर लेंगे और जो भी कलर आपको लगे, मैं आपको यहाँ पे कोड बता, बता दे रहा हूँ, हैज five one one seven zero six. Click करते हैं वो कलर यहाँ पे आ जाती है। चलिए सेंटर पे आते हैं, तो मैं सेंटर पे बस उसी तरह से जा रहा हूँ, फिर से यहाँ से कलर ले रहा हूँ और यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो आप लोग बिल्कुल देख सकते हैं कितना आसान है। तो इस कलर का जो कोड है वो आप देख लीजिए यहाँ पे hash D eight five six double zero और इसका जो कोड है वो हैज five one one seven zero six.
क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके पास तो नहीं रहेगी ना, आपको बनाना पड़ेगा। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं, यहाँ कोई ज़रूरी नहीं है कि यही चीज़ लूँगा। अच्छा, ये सारी चीज़ें तो बहुत सारे लोगों को पता होंगी कि इसे किस तरह से सेट किया जा सकता है, लेकिन जो चीज़ बता रहा हूँ उसे ध्यान दीजिएगा। मैं इस बर्गर को यहाँ पे लेके रख रहा हूँ, ठीक है। अब इस जो, अब ये जो फायर है, ये जो आग है, इसे यहाँ पे हमें सेट करना है। तो सबसे पहले इसे अप ले लेके आना है, तो शिफ्ट के साथ पेज अप बटन, तो ये अप तो आ गई है। इसे यहाँ पे हमें कुछ इस तरह से शो करवाना है, ये देख लीजिए। आप लोग कुछ आइडिया लगाइए। अच्छा, काफ़ी लोगों ने जो यहाँ पे सोचे होंगे कि यहाँ से एक सर्कल ले लेते हैं और यहाँ पे इस तरह से ड्रॉ कर देते हैं और हम लोग इस पर क्लिक करते हैं, ऑब्जेक्ट पे आएंगे और यहाँ से पावर क्लिप कर देंगे, है कि नहीं? आपने सोचा होगा। और चलिए मैं करके दिखा देता हूँ। तो इस पर क्या हो गया, देख लीजिए क्या हो रहा है। फायर हमारी आ तो रही है लेकिन ये ऊपर साइड नहीं आ रही है, तो काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम आती होगी। अच्छा, मैं इसलिए ये चीज़ बताया आप लोगों को कि ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए कोई बात नहीं, आ, इसे अपने मुताबिक जितना आपको चाहिए उतना छोटा बड़ा आप देख लीजिए। अच्छा चलिए और थोड़ा मैं छोटा कर लेता हूँ, इतना रह देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक टूल होता है ट्रांसपेरेंसी टूल, ठीक है। तो इस पे जो प्रॉब्लम आती है कि हम लोग क्लिक करके इस तरह से ड्रैग करते हैं ना, तो ये एक ही साइड काम करती है। देख लीजिए, हमें दोनों साइड चाहिए, तब हमें क्या करना है, इसे कर देना है इस तरह से बड़ा, ठीक है। और इस पे भी कर देना है हमें ब्लैक, इसे हंड्रेड कर लीजिएगा, ओके। अब एक यहां से व्हाइट लेके आना है और यहां पे छोड़ देना है इस लाइन पे। देखिए आ गया ना, बिल्कुल इजी है। यही चीज, यही चीज मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था कि ये चीज आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अच्छा, और एक व्हाइट में अगर लेके आ जाऊं तो क्या होता है देखते हैं, ये देख लीजिए। अच्छा चलिए और एक <laughs> व्हाइट लेके आ जाते हैं तो क्या होता है देखते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा मैं इसे बढ़ा देता हूँ और इसे बाहर की ओर ले आता हूँ। चलिए यहाँ पे पिक टूल लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि हमने कुछ इस तरह से इसे बना लिया। आप थोड़ा सा अगर ऊपर करना चाह रहे हो तो बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई भी आपको रोक टोक नहीं है। अब बात आती है यहाँ पे टेक्स्ट की, तो टेक्स्ट तो मुझे विश्वास है कि आप लोग लिख ही लेंगे, बट मैं फिर भी आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ।
सेंटर करने के लिए क्या करना है हमें, ये जो टेक्स्ट है और ये जो रेक्टेंगल हमने ली थी इस पर क्लिक करना, सी प्रेस कर देना है, ये सेंटर पे आ जाएगी। चलिए इसे थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने जो फॉन्ट यूज़ किया था वो इम्पैक्ट फॉन्ट यूज़ किया हुआ था, ये वाला देख लीजिए। और थोड़ा सा इसे पकड़ के मैंने कुछ इस तरह से कर दिया था। फिर यहाँ पे शेप टूल लेने के साथ इसे थोड़ा सा स्पेसिंग डाल दिया था। वाइट ले लेते हैं यहाँ से, या ये देखिए। अच्छा, इस पे यहाँ पे देखिए मैंने शेडो भी यूज़ किया हुआ है, तो अगर आप चाह रहे हो शेडो यूज़ करना तो बिल्कुल कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसे ऊपर की ओर कर देता हूँ। यहाँ पे हमें मिल जाता है ड्रॉप शेडो, यहाँ पे क्लिक करना है और इस तरह से कुछ आपको कर देना है, तो यहाँ पे ब्लैक शेडो आ जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने 50 रखा हुआ है, यहाँ पे 15 और यहाँ पे 50। तो अब कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ आपको भी उतना ही लेना है। आप लोग एक्सपेरिमेंट करके देखें कितना में अच्छा आपको लग रहा है उतना रहने दीजिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि मैंने जितना लिया है आपको उतना ही लेना है। ओके, तो ये तो हमारा हो गया। बस यहाँ पे जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि ये सेंटर पे है या नहीं है, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाती है कि ये सेंटर पे हमारी है या नहीं है। तो हमारे सेंटर पे है, कोई बात नहीं। अब हमें ये बनाना है। बहुत सारे लोगों को ये चीज़ पता होगा कि इसे किस तरह से बनाया जा सकता है। खैर कोई नहीं, चलिए देख लेते हैं। और इसी की एक कॉपी कर लेते हैं इतना, और इसकी जो कलर है आप चेंज कर दीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे दूसरा कोई कलर ले लेता हूँ। यहाँ से इसका जो विड्थ है उसे मैं 4 के आसपास करता हूँ। हो गया। फिर यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे कोई डॉट डॉट सा ले लेते हैं। ये देखिए, अगर ये डॉट आपको ठीक लग रहा है तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा कम ले लीजिए। और यहाँ पे जो टेक्स्ट है उसी तरह से मैंने यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ। ये देखिए, और इस तरह से आपको यहाँ पे लेके आ जाना है। बिल्कुल इजी है। अब देखिए मैं इसे उठा के यहाँ पे लेके आ रहा हूँ।
तो ये क्या हो जा रहा है देख लीजिए। तो इसे क्या करना, शिफ्ट के साथ पेज अप बटन, ये देखिए बिल्कुल ठीक हो गया ना। तो ये भी काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आ जाती है कई बार, जो लोग सीख रहे हैं उन लोगों को, और जो लोग एक्सपर्ट हैं उन लोगों को तो नहीं आएगी, लेकिन जो लोग सीख रहे हैं उन लोगों को तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ ही जाती है। और मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों की जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर सकूँ। ये देखिए हमने वाइट कर दिया, आप चाहें तो कोई और कलर ले लीजिए इसमें, ये ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो भी लिखा है वो डमी टेक्स्ट है, आपको गूगल पे अगर आप डमी टेक्स्ट करके लिखते हैं तो आपको मिल जाएगा, इसमें कोई सेंस नहीं बनता है, बस ऐसे ही है। यहाँ पे जितने भी वेबसाइट वगैरह मोबाइल नंबर है वो सारे रॉन्ग है, तो देख लीजिए। मैंने बस ऐसे ही सिंपल सा एक एरियल फॉन्ट पे लिख दिया हुआ है। अब यहाँ पे ये जो ऑर्डर नाम है इसे हम लोग यहाँ पे बनाते हैं, चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाते हैं। यहाँ से एक रेक्टेंगल लेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसका सेंटर पॉइंट खोजेंगे सबसे पहले। ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ ये जो रेक्टेंगल है इसे सेलेक्ट करेंगे और सी प्रेस करेंगे। अब ये सेंटर पे आ चुकी है। इसे जिस भी कलर से आपको फिल करना हो, मान के चलिए व्हाइट से, तो व्हाइट हमने ले लिया और यहाँ पे लेंगे शेप टूल और इसे थोड़ा अंदर की ओर कर देंगे। ये देखिए, और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, इसके आउटलाइन यहाँ से हटा देंगे। अब हमें यहाँ पे टेक्स्ट चाहिए, तो यहाँ पे ऑर्डर नाम लिखा ही है, मैं उसे ही लेके आता हूँ। अब ये कौन से कलर पे चाहिए तो ये आप देख लीजिएगा, मान के चलिए येलो पे चाहिए तो येलो कलर को आपको यहाँ पे लेते आना है। ऐसे येलो अच्छा नहीं लगेगा। इन दोनों को सेंटर करने के लिए इस तरह से सेलेक्ट कीजिएगा, सी प्रेस कीजिएगा और ई प्रेस कर दीजिएगा, ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। चलिए मैं इसे रेड करके देखता हूँ, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा है। तो इसे करते हैं वाइट और इसे करते हैं रेड। ये करीब करीब ठीक ही लग रहा है, तो चलिए रहने देते हैं। इसे थोड़ा सा और हम लोग राउंड करते हैं यहाँ तक। ये देखिए हमने बिल्कुल सिंपल सा, अच्छा इस पे मैं आपको ये जो BANNER है ये ही नहीं उतना बनाना बता रहा था, बट जो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो फायर है इसे किस तरह से आप सेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर फोटोशॉप में थे तो आप इरेजर टूल से इरेज कर सकते थे, लेकिन इस पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती थी। तो मैंने सोचा क्यों ना एक चीज़ बना के ही दिखा दिया जाए ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। I hope कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छे लगते हो तो please subscribe my channel and like and share. और हाँ, बहुत ही जल्द मैं आप लोगों के लिए adobe illustrator पे वीडियो लेके आ रहा हूँ, एक पूरी सीरीज रहेगी और शुरू से रहेगी। मैंने बहुत पहले चार पांच वीडियो अपलोड किया था, लेकिन इस बार मैं शुरू से लेकर आप लोगों के लिए एक एक वीडियो लेके आऊँगा और किस तरह से लोगो वगैरह उस पर बनाए जाते हैं, किस तरह से ट्रेस किए जाते हैं, इन सारे चीज़ों पे, ठीक है। अभी कुछ वीडियो उस पर बन चुकी है, जब क्लियर हो जाएगा मैं एक एक वीडियो अपलोड करते जाऊंगा, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। आप लोग अगर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, have fun, bye bye.